नेक्स्ट क्वेश्चन दो हज़ार बारह का सवाल है। Question says an alpha particle moves in circular path of radius point eight three centimetre in the presence of a magnetic field of point two five weber per metre square. सवाल है the de Broglie wavelength associated with the particle क्या होएगा। हमारे ऑप्शन है one angstrom, point one angstrom, ten angstrom या फिर पॉइंट जीरो वन एंगस्ट्रॉम। तो अगेन डेटा देख के लग रहा है कैलकुलेशन मुश्किल होएगी, लेकिन चार ऑप्शन देख के लग रहा है कि जब हम उसको कैलकुलेशन करेंगे तो वो कैलकुलेशन मुश्किल नहीं आएगी, वो चीज़ें अपने वन या पॉइंट वन या फिर टेन के रेंज में पहुंच जाएंगे। ठीक है, सो, यहाँ पे अगेन एक और चैलेंजिंग पार्ट ये है कि यहाँ पे दो चैप्टर के कॉन्सेप्ट आपके यूज़ हो रहे हैं। तो सबसे पहला तो है आपका magnetic effect of current M E C का कॉन्सेप्ट है कि आपका पार्टिकल गोल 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 घूम रहा है तो उसका फॉर्मूला हमें यूज़ करना होगा रेडियस का। दूसरा कॉन्सेप्ट आपका यहाँ पे डुअल नेचर का लगेगा। तो अगर आपका पार्टिकल magnetic field में गोल गोल घूम रहा है तो उस केस में हम लिखते हैं कि radius r will be equal to m v divided by q b, which implies हम लिख सकते हैं एम वी यानी कि momentum will be equal to r q b. ठीक है, ये मोमेंटम हो जाएगा। नाउ यहाँ पे जो हमसे डी ब्रॉगली वेवलेंथ लैम्डा पूछी है, सो लैम्डा को हम लिखते हैं यहाँ पे आपका h divided by m v, और एम वी की वैल्यू हम यहाँ से इंसर्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा lambda will be equal to h divided by r q b. अब ये सारा डेटा आपने को दे रखा है, बस डेटा डाल के आंसर निकालना है। सो लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी h यानी कि six point six three into ten to the power minus thirty four divided by r, r अपने को दिया हुआ है पॉइंट एट थ्री सेंटीमीटर यानी कि हो जाएगा zero point eight three multiplied by ten to the power minus two. S I में कन्वर्ट करना ना भूलें, अब ये मीटर में हो गया है। मल्टीप्लाइड बाय क्यू, क्यू है अपना अल्फा पार्टिकल है, तो अल्फा पार्टिकल है यानी कि two into one point six into ten to the power minus nineteen ये आपका चार्ज हो जाएगा, डिवाइडेड बाय बी, बी दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट टू फोर और टू फाइव, तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव है राइट। चलो इसको अब सॉल्व कर लेते हैं। तो पहले तो टेन की पावर वाली चीज़ें ले आते हैं, तो ये आ जाएगा आपका six point six three divided by zero point eight three multiplied by two multiplied by one point six multiplied by point two five यानी कि वन बाय फोर, तो ऊपर फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, आ, बचा ten to the power minus thirty four multiplied by ये बचेगा आपका ten to the power minus two और माइनस ये नाइनटीन, तो ये हो जाएगा ten to the power twenty one यहाँ पे बन गया। ठीक है, इसे जब हम कैलकुलेट करेंगे सो इसे मल्टीप्लाई करके जो वैल्यू आएगी लैम्डा, अच्छा ये टू से मल्टीप्लाई होके ये बच जाएगा आपका six two three one, thirteen point two six ऊपर बनेगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे one point three two six लगभग उसी के आसपास की वैल्यू आएगी, multiplied by ten to the power minus thirteen रहेगा। ना इसको अगर हम नोटिस करेंगे ये कैंसिल होके ये आपकी जो लैम्डा है उसकी वैल्यू बन जाएगी टेन multiplied by ten to the power minus thirteen, और यानी कि जो लैम्डा हो गया, अब क्योंकि हमें यहाँ पे एंगस्ट्रॉम में वैल्यू बतानी है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी zero point zero one into ten to the power minus ten, यानी कि zero point zero one angstrom. So based on this हम कह सकते हैं कि आपका option number D would be the right choice.